पीली बीज से वरुन गांधी का टिकट कट गया, सुल्तानपूर से उनकी मा मेनका गांधी चुनाव लड़ी ही, वो बीजेपी की उमीदवार है। पीली भीत की जनता को लिखा है। उसे तब पता नहीं था, इतने चोटे बच्चे को पता भी नहीं होता है कि एक दिन ये धर्ती उसकी कर्म भूमी और यहां के लोग उनका परिवार बन जाएंगे। यानि पीली भीत की जनता को परिवार बता रहे हैं। पीली भीत की जनता को सर्व करने का, उनके काम करने का मौका उनको मिला। और उन्होंने कहा है कि पूरी शंता के साथ पीली भीत की जनता के लिए आवाज उठाई है। लेकिन पीली भीत से रिष्टा अंतीम शांस तक खतम नहीं होगा यानि पीली भीत की जनता से जो रिष्टा है उनका जिसकी वह बार बात कर रहे हैं जब वह छोटे बच्चे थे तब से लेकर अब तक की उस रिष्टे को हमेशा उसके लिए प्रतीबद रहेंगे और उनके घर के दर्वाजे पिली भीत की जनता के लिए हमेशा खुले रहेंगे यानि इस संभावना से इंकान नहीं किया है यो पिली भीत लोटके आ भी सकते हैं लेकिन दूसरी जो सबसे एहम बात है यह इससे यह साफ हो रही है कि वह राजनीती से अभी सन्यास नहीं लेने वाले वह राजनीती से दूर नहीं रहेंगे और दूसरी बात उन्होंने कही है कि वह राजनीती में आये थे आम आदमी की आवाज उठाने और पिली भीत की जनता को यह कह रहे है कि आम आदमी के लिए आवाज आने वाले दिनों में भी उठाते रहेंगे बले ही उसके लिए उन ऑपने टिकेट कटने का दर्द चलका है उन्होंने इचारा किया है कि जनता की आवाज उठाने के लिए उनको किसी एक खिलाफ नहीं बोल रहे हैं लेकिन लिकिन वो जनता के वाज उठा रहे थे उसी की किवत उन्हें पिलीभीत के टिकट से चुकानी पड़ी है इसलिए अब उन्होंने सीधे सीधे कहा है कि राजनीती के गुना भाग से अलग उनका पिलीभीत से रिष्टा रहा है तो कुल मिलाकर उनकी जो छोटा सा खुला खत ह से पिलीभीत की जनता के नाम उससे दो चीज़ें साफ हो रही है पहला वह कोई बवाल नहीं होने वाला जिसका लोगों को अंदेशा था न मेंका गांधी ने कुछ खिलाफ कहा न वरुन गांधी ने दूसरा उन्होंने इशारा किया पिलीभीत की जनता से उनका संबंद आ उन्होंने इशारों इशारों में जता दिया है जताने की कोशिश की है कि उनको सजा मिली है इस बात की कि वह आमादनी के लिए आवाज उठा रहे थे और इसके लिए वह आने वाले दिनों में पतिबद रहेंगे यानि अभी वरुन की राजनिती मुझे लगता है भी आने कामान को चंद दिनों के लिए सभी फदियत में डालने की कोशिश नहीं की है मेंका और वरुन मेंका सुल्दानपूर से और वरुन शांती से मुझे लगता है फिलहाल इस चुनाओं के लिए अमने अपने कदम वापस खीच लिए है झाल